नमस्कार, स्वागत है आपका Prime tv के खास प्रोग्राम समय चक्र में और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित रविशंकर ज्योतिषाचार्य। तो पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम समय चक्र में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
कि जैसा कि अ, समय सभी के लिए एक समान नहीं रहता है, ग्रहों की चाल राशियों पर अपना असर दिखाती रहती है और अपनी जगह भी बदलती रहती है। तो आज हम इसी कड़ी में जानेंगे कि पंडित जी आज का पंचांग क्या कुछ कहता है, क्या कुछ खास है आज के पंचांग में।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। विक्रम संवत 2080 कार्तिक मास शुक्ल पक्ष पूर्णिमा, दिन सोमवार, कृतिका नक्षत्र, 27 नवंबर 2023। सूर्योदय प्रातः छः बजकर चौंतीस मिनट पर, सूर्यास्त सायं पाँच बजकर बारह मिनट पर। राहु काल बारह बज के आठ मिनट से दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक। आज शिव योग भी हो रहा है तो बेहद खास है। आज आप स्नान दान करके पुण्य के भागीदार बन सकते हैं।
तो जैसा कि आज हमने पंडित जी से जाना कि आज का पंचांग क्या कुछ कहता है, अब इसी कड़ी में हम आज पंडित जी से जानेंगे कि 12 राशियों के राशिफल यानी कि उनके सितारे क्या कुछ कहते हैं, इनका क्या कुछ असर होने वाला है इन राशियों पर। तो अब इसी कड़ी में हम पहले जानेंगे मेष, वृषभ और मिथुन राशि के बारे में कि पंडित जी इनके सितारे आज क्या कुछ कहते हैं।
मेष राशि, कार्य विशेष की चिंता रहेगी आज के दिन आपको। कानूनी मामलों में परेशानी संभव है। अगर कोई कानूनी केस आपका कोर्ट कचहरी का है तो उसमें थोड़ा सावधान हो जाएं आज के दिन। व्यवसाय से लाभ होगा आपको और स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा ध्यान रखें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए मानसिक तनाव बना रहेगा। साथ ही आपको आज के दिन आर्थिक क्षेत्र में सावधानी बरतें। व्यवसाय में लाभ होगा, परंतु ध्यान रखें वाहन बहुत सावधानी से चलाएं। तीसरी राशि मिथुन राशि, कार्य क्षेत्र में व्यस्त रहेंगे, आपका नया आय का स्रोत बन सकता है आज के दिन। व्यवसायिक लाभ उत्तम रहेगा, साथ ही मन प्रसन्न रहेगा आज।
अब अगली राशियों की ओर रुख करते हैं। कर्क, सिंह और कन्या राशि के सितारे आज पंडित जी क्या कुछ कहते हैं।
कर्क राशि वालों के लिए राजनीतिक क्षेत्र में सम्मान बढ़ेगा, कोर्ट कचहरी में विजय मिलेगी आज के दिन। साथ ही व्यवसाय से विशेष लाभ है और आप अगर आज कहीं यात्रा करना चाहते हैं तो थोड़ा सा सावधान रहें। सिंह राशि, धैर्य बनाए रखें, कार्य में विलंब रहेगा तो उससे परेशान ना हो, मन बहुत प्रसन्न रहेगा आज के दिन और नौकरी में सम्मान बना रहेगा, साथ ही यात्रा से विशेष लाभ होगा, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा ध्यान रहने की आवश्यकता है। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए आज आप अगर कोई पारिवारिक मामला है तो उसमें सावधानी बरतें, नहीं परेशानी बढ़ सकती है। व्यवसाय से लाभ कम होगा, जिसकी भी चिंता आपको रहेगी, सेहत नरम हो सकती है। साथ ही आज आप थोड़ा क्रोध पर नियंत्रण रखें, नहीं कार्य आपके बिगड़ सकते।
तो अब अगली राशि की ओर रुख करते हैं कि पंडित जी तुला, वृश्चिक और धनु राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं।
तुला राशि वालों के लिए राजनीतिक संबंध अनुकूल रहेंगे आज। नौकरी में वर्चस्व बढ़ेगा आपका, अगर नौकरी पेशा जातक है तो वर्चस्व बढ़ेगा। नई योजना अगर सोच रहे हैं तो वो सफल होगी। व्यवसाय में आप विस्तार कर सकते हैं, साथ ही आप अपने किसी नजदीकी से सावधान रहें। वृश्चिक राशि, नौकरी पेशा जातक का कार्य बढ़ेगा, आपको थोड़ा बोझ भी रहेगा जो आपको भारी लगेगा। साथ ही मन में आशा का संचार होगा, एक नई आशा दिखेगी। साथ ही आपको शिक्षा विद्यार्थी जातक थोड़ा सा आज चिंतित हो सकते हैं, लेकिन व्यवसाय से धन लाभ होगा और आपका मन प्रसन्न रहेगा। धनु राशि, नौकरी में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, व्यवसाय से उत्तम लाभ होगा। साथ ही आपको शुभ कार्य करने के योग बन रहे हैं। साथ ही आपको सकारात्मक सोच बनाए रखें तो और भी बेहतर होगा और अपने अगर अस्वस्थ चल रहे हैं तो उसकी चिंता थोड़ा सा ध्यान रखें।
जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि तुला, वृश्चिक और धनु राशि के सितारे क्या कुछ कहते हैं, अब इसी कड़ी में आगे हम जानेंगे कि पंडित जी मकर, कुंभ और मीन राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं।
देखिए, मकर राशि वालों के लिए क्रोध पर आप नियंत्रण रखना होगा, किसी भी कार्य को लेकर आज उत्तेजित ना हो, उससे बचें।
जी।
आर्थिक आपको थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, उसका विशेष ध्यान रखें। अगर आपको स्वास्थ्य में घुटनों या हड्डियों से संबंधित दिक्कत चल रही है तो उसका विशेष उपचार कराएँ, नहीं वो बढ़ सकती है आज के दिन। साथ ही आप अगर यात्रा करना चाहते हैं तो आज ना करें, जरूरी हो तभी करें और सावधानी से करें, नहीं थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए लोकप्रियता आपकी बढ़ेगी, नौकरी में आपके उत्तम योग बन रहे हैं, लाभ हो सकता है। साथ ही कुंभ राशि वालों के लिए स्वास्थ्य से थोड़ा उतार चढ़ाव रह सकता है, तो आप उसका ध्यान रखें। उसके साथ ही आपको अपने किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है, जिससे आपका मन शाम होते होते प्रसन्न हो जाएगा। अंतिम और आखिरी राशि मीन राशि। पूर्व में किए हुए परिश्रम का फल आज मिलने का दिन है और उससे आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा और शांति मिलेगी। साथ ही आपको पुत्र से संबंधित लाभ हो सकता है, संतान से आपको प्रबल लाभ के योग बन रहे हैं, धन लाभ भी हो सकता है, घर से कोई शुभ समाचार मिल सकता है, ऐसा संकेत है जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा और खुशहाल रहेगा और आज आप समय अच्छा बिताएंगे।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि 12 राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं, इन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे अपने उपायों को करके ये अपने जीवन में खुशी पा सकते हैं। अब इसी कड़ी में आगे हम बढ़ते हैं कि आज के दिन का पंडित जी विशेष क्या है।
जी, आज का विशेष सोमवार का दिन है और आज कार्तिक कार्तिक की पूर्णिमा तिथि है, तो इस दिन बेहद शुभ संयोग है। अगर जिन कुंवारी कन्याओं का विवाह में विलंब हो रहा है या उनके माता-पिता या वो परेशान है अपने शादी को लेकर कि हमारी एज जा रही है, रिश्ता होते होते रुक जा रहा है, तो वो लोग आज के दिन, बहुत सी हमारी कुंवारी कुंवारी बहनें कन्याएँ जो हैं वो व्रत भी रखती हैं भगवान शिव का, तो आज आप गंगा जल में थोड़ा सा शक्कर मिलाकर भगवान के शिवलिंग पे अर्पित करिए, आपको विशेष लाभ होगा। साथ ही आज के दिन अगर आपके विवाह में और भी विलंब हो रहा है तो दूसरा उपाय, आज आप हल्दी और चने की दाल शिवलिंग पे अर्पित करिए और भगवान से प्रार्थना करिए कि हमें सुंदर और अच्छा वर दें और जल्द से जल्द हमारा घर बसाएं। भगवान भोलेनाथ भोले हैं और आपकी आराधना जरूर स्वीकार करेंगे और जल्द ही आपके शादी का योग बनेगा। ये आपके लिए विशेष रहे।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि आज के दिन का विशेष क्या है, अब इसी कड़ी में पंडित जी हमारे पास मेल के माध्यम से एक सवाल आ रहा है। सवाल है सर्वज्ञ का, और इनकी जो जन्म तिथि है वो है 14 अगस्त और उन्नीस सौ पंचानवे, और समय जो है जन्म का जो समय है चार बजकर पैंतालीस मिनट पर है, और दिन जो है पंडित जी वो सोमवार का है। और सर्वज्ञ की ये जो परेशानी है वो ये है कि उनका जो करियर है वो काफ़ी कुछ सही नहीं चल रहा है, उनकी पर्सनल लाइफ में भी काफ़ी कुछ उतार चढ़ाव आ रहे हैं, उनको काफ़ी मतलब चिंता है कि उनकी शादी कब होगी, उनका पार्टनर कैसा होगा।
देखिए, इनकी जो कुंडली है, सोमवार का दिन है, चौदह आपने बताया है, चौदह अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे, चार बज के पैंतालीस मिनट।
जी। जी।
तो इनका जो जन्म का महीना है भाद्रपद, भादो माह है, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि, दिन रविवार, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है, इसमें इनका जन्म हुआ है। इनकी जो कुंडली <coughs> इस हिसाब से तैयार हुई है, यह कुंडली इनकी कर्क लगन और मीन राशि की है। गुरु यानी राशि स्वामी गुरु अकेला स्थान हानि करा रहे हैं पंचम भाव में, तो पार्टनर से संबंधित इनको अगर कोई इनका रिलेशन वैसे तो चलेगा नहीं मजबूत, कोई मिलेगा भी नहीं, लेकिन अगर कोई होता है तो उससे धोखा मिलने के प्रबल योग हैं, तो इनको सावधान रहना होगा। इनके करियर में देखा जाए तो मेष राशि, करियर का स्वामी मंगल अपने से छठे में चला गया है, इसलिए इनको थोड़ा सा संघर्ष ज्यादा करना पड़ेगा। ये बहुत ही शांत स्वभाव के व्यक्ति हैं, क्योंकि इनकी जो लग्न है वो कर्क है, जिसके स्वामी चंद्रमा है, जो अपने से नवम भाव में विराजमान है, भाग्य में विराजमान है। तो अगर नौकरी के साथ साथ ये कोई व्यापार भी करते हैं, क्योंकि धन भाव में बुध विराजमान है, तो उससे भी विशेष इनको लाभ हो सकता है। खासकर चंद्रमा से रिलेटेड कार्य करेंगे या मंगल से रिलेटेड कंस्ट्रक्शन वगैरह करेंगे या चंद्रमा से रिलेटेड पानी, दूध, दही, इस सब का कार्य करेंगे तो विशेष लाभ होने के योग हैं। और इनका जो शादी का आपका सवाल है, इनके शादी के योग जो बन रहे हैं वो 24 लास्ट में बन रहे हैं, तो अभी थोड़ा समय है, अभी अपने करियर और नौकरी पर ध्यान दें तो इनके लिए विशेष अच्छा रहेगा और इनका जीवन आगे बढ़ेगा। इनको थोड़ा सा, हाँ, एक कुंडली में इनके शत्रु नहीं रहेंगे, क्योंकि छठे भाव का स्वामी अकेला स्थान हानि कर रहा है। साथ ही इनका भाग्य भी सही समय पे साथ नहीं देता है। इनसे कहिए गुरु का थोड़ा सा उपाय करें, गुरुवार के दिन गाय को चने की दाल गुड़ खिलाएं, केला ना खाएं, केले की हो सके तो पूजा करें। साथ ही ये सूर्य को भी जल दें, क्योंकि सूर्य महाराज इनके लग्न में बैठे हुए हैं तो इनको विशेष लाभ देंगे।
तो जैसा कि सर्वज्ञ पंडित जी ने बताया कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, आपको पंडित जी ने उपाय भी बताए हैं जिनको आप करने से आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। वहीं हम फिर भी कहते हैं, हर एपिसोड में कहते हैं कि राशि फल के साथ साथ हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये पता चलता है, लेकिन हमें अपने कर्मों पर भी ध्यान देना चाहिए, निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए जिससे हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। वहीं पंडित जी, इसी कड़ी में जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम आज जानना चाहेंगे कि आज किस राशि के लिए कितना अनुकूल है ये आज का दिन।
देखिए, आज तो आज का जो दिन है वो मिथुन राशि, साथ ही सिंह राशि और वृश्चिक राशि वालों के लिए अच्छा है। साथ ही आपको मीन राशि वालों के लिए भी अनुकूल है। शेष सारी राशियों के लिए थोड़ा उतार चढ़ाव है, तो ऐसे राशियों के जातक को थोड़ा सावधान रहना चाहिए। साथ ही आज शिव योग का भी निर्माण हो रहा है, तो बेहद खास है। अगर जो भी अपने भाई बहन माताएं कोई नया कार्य शुरू करना चाहती हैं तो आज के दिन कर सकती हैं, वह आपके लिए विशेष लाभ देने वाला होगा और आगे बहुत तरक्की करेगा।
जैसा कि आज हमने पंडित जी से जाना कि 12 राशि के राशिफल क्या हैं, इनके सितारे क्या कुछ कहते हैं, ग्रहों की चाल क्या है, आज के दिन का विशेष क्या है। इसी के साथ साथ हमारे पास मेल के माध्यम से कई सवाल भी आए, जिनमें से सर्वज्ञ का सवाल भी आया, उनके लिए जीवन में क्या अनुकूल है, क्या नहीं है और उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये भी बताया। और वहीं पंडित जी से आज के दिन का अनुकूल क्या है, किस राशि के लिए कितना अनुकूल है आज का दिन, हमने ये भी जाना। अब अगले एपिसोड में हम मिलेंगे नए, अ, क्या कहते हैं, अ, एपिसोड के साथ। पंडित जी बताएंगे कि उस दिन के राशिफल के सितारे क्या कुछ कहते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहे prime tv. और अगर आपका भी कोई सवाल या सुझाव है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमें, अ, मैसेज करके या कॉल करके अपने सवाल और सुझाव बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहें prime tv.